तेहराब ये तो वक्त ही थाबित करेगा, मैंने आपसे कहा कि मैं यह कर लूँगा, इंशाल्ला कर लूँगा सार्ण कुछ दूरियां रही बीज में आम लोगों का, तो इसकी वज़ा क्या रही? वज़े तो बहुत है और जैसे मैंने कहा, कुछ हमारी गलतिया रही, कुछ लोग हमारे जो इरादे और हमारी बातें जो हैं, उनको सही तरीके से समझ नहीं पाएं, लेकिन गलतियां इंसान से होती हैं, अब हमारा फर्ज बनता है कि उन गलतियों से जो सबक सीखी गई है, उ और क्या कहीं हैं? आप एक मिशन लेकर निकली है, पूरी निशनल कांफरेंस आने वाले एलेक्शन के लिए, तो इस मिशन को जो आज यहां से शूरू किया अधरास से, तो इसको आगे बढ़ाने के लिए आप क्या क्या एकदाम उठाएं? एकदाम तो यही होगा, कि लोग की बातों को उभार सकते हैं, हल करना तो अभी दूसरों का काम है, फिलहाल तो वो फेल हो चुके हैं, पूरी तरह से, और अब अगर हमें मौका में लेगा, तो इंशालला कोशिश करेंगी, कि इन मुश्कलात को अंदूर करें. सरे का अखिरी सवाल, जो हाल भी में सेक्टेर्ट मुग के बाद जो वारिदात हो रहे हैं, वाकात हो रहे हैं, उसको आप किस नजर से लेग रहे हैं? कहाँ पर? कश्मीर में तो आलात बहुत खराब हैं, कोई दिन ऐसा नहीं है, जहाँ पर कहीं रिवादी के किसी ना किसी कोने से खूब खराब है कि हमें ख़बर नहीं आती है, या तो मिल्टन्ट की गोलियों से लोग मर रहें, या फिर सिक्योरिटी फॉसिस की गोलियों से मर हीं, कलप परसरात को, तीन लोग जो है, उनको मारा गया था, मिल्टन्ट उने मारा, आज five मिल्टन्ट उनको सीक्योरिटी फॉसिस ने मारा है, और सुन्ने में आया है, कि दो लोग जो वहाँ इतिजाज कर रहे थे, उनको भी जो है, गोलियों से जो है, मारा गया है, इस खूंक रावे का कही ना कही तो हमें इलाज निकालना पड़ेगा, कब तक जिनाब हम अपने आने वाले नसल को इस तरह कुलबान करते रहेंगे, चाहे वो मिल्टन्ट हो, चाहे वो पथर बाज हो, है तो हमारे, उन्होंने सही, उन्होंने रस्ता गलत अपनाया है, लेकिन उ मैं अफसोस से कहता हूँ कि हमारे जो हभूमरान है, वो पूरी तरह से इसमें फैल हो चुके है, उनको अजैसे कि लगता है, मुझे लगता है उनको बिलकुल इस बात का कोई अफसोस ही नहीं है, कि कुश्मीर में इस तरह के हालात बने हैं, हमें ज्यादा अफसोस है, बनि वो आने वाले दिनों के लिए दूसरे एक हमारी जेनरेशन को तयार करें, वो इस हद तक मायूस हो गया था हालात से, कि वो खुद बंदुक उठाने के लिए तयार था, हमें अब इसको समझने की ज़रूरत है, कि आखिरकार क्या हुआ, कि वो अपनी नौकरी को छोड़के ब आगे इस तरह के हालात ना बने, इसके लिए हमें बहुत जल्दी एक्दामात उठाने पड़ेंगे, इस तरह आप अगर जमू कश्मीर की दियासत को छोड़ोगे तो तबाई और बरबादी के अलावा हमें कुछ नहीं दिखेगा, बंदू की सलामी ये नई बात नहीं है, बंदू की सलामी अभी तक हम शुपईया, कुलगाम इन जगों में देख रहे थे, लेकिन ये पहली मर्तबा है कई सालों के बाद, कि खुले आम बीच ओ बीच सिर्नगर शहर के, ये कोई सिर्नगर के बाहर के आलाके नहीं थे, ये सिर्नगर के बीच ओ बीच ओ बीच कर दो किलों कर दोड़ा टो विच ओ से दिया कि वाद आगर लाटाग अच एड़ाय कर दो लाटाग.